नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे आईओसीएल के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, और जो गवर्नमेंट ने गाइस अभी विंडफॉल टैक्स को जो हटाया है गाइस, रिड्यूस किया, उससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा आईओसीएल पे और क्या ये 130 के टारगेट अचीव करेगा, सारा जो क्लियर है हम आपके लिए कर देंगे, तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। तो गाइस सबसे पहले जो कंपनी के फंडामेंटल डिस्कस कर ले, कंपनी का स्टॉक ना ही ओवरबॉट जोन में ना ही एएसएम की रेड फ्लैग लिस्ट में। गाइस कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारी की सारी पॉजिटिव में। गाइस कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर भी एकदम बढ़िया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस कंपनी का स्टॉक जो है अपने 50 डे डैमा और 200 डे डैमा की जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर जो है ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे इसने एक गोल्डन क्रॉस का जो है साइन बनाया है। और हमने आपको कहा था जब इसका प्राइस तकरीबन 69 के आसपास था कि आप जो है इस शेयर पे पोजीशंस बनाइए, क्योंकि क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो थे गाइस उस टाइम गिर रहे थे। और हमने आपको कहा था अब जो है यहाँ से हमें इस शेयर में एक अच्छी खासी रैली देखने को मिलेगी। और आपको पता है निचले लेवलों से शेयर ने क्या रिबाउंड किया और क्या तगड़ी रैली जो है शेयर में बनी। तो मैं आपको अभी भी यही सुझाव दूंगा गाइस, आप जो है इस शेयर पे बुलिश रहिए, क्योंकि गाइस एक तो विंडफॉल टैक्सेस में जो गवर्नमेंट कटौती ला रही है उससे जो बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट इन शेयर पे पड़ेगा। ऊपर से क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है वो भी जो है इंटरनेशनल मार्केट में गिरे हुए गिर रहे हैं, जिसकी वजह से गाइस जो आईओसीएल जैसी कंपनी है इन्हें अपने EBITDA, revenue growth rate, gross margin वगैरह में जो है काफ़ी सुधार करने का मौका मिलेगा गाइस, क्योंकि ये काफ़ी जो है लॉस में पेट्रोलियम को जो थे डोमेस्टिक मार्केट में बेच रहे थे, क्रूड ऑयल को जो है महंगे रेटों में इंटरनेशनल मार्केट से खरीद रहे थे और सस्ते रेटों में जो है डोमेस्टिक मार्केट में बेच रहे थे, जिससे इनके फंडामेंटल्स पे काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा था और इनके नेट प्रॉफिट और ग्रॉस मार्जिन में उसकी वजह से काफ़ी हमें एक नेट नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिला। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस कंपनी का स्टॉक नहीं ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, कंपनी की पी भी काफ़ी अच्छी गाइस, और कंपनी जो है इस क्वार्टर में काफ़ी अच्छा जो है क्वार्टर रिजल्ट देने के लिए जो है उम्मीद लगाई जा रही है गाइस, क्योंकि अब जो है क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो गिरे हैं हमने आपको पहले ही समझाया था, तो इससे जो है पॉजिटिव इंपैक्ट इस शेयर में पड़ेगा। और यहाँ पे गाइस इसने एक डोजी कैंडल मारी और यहाँ पे एक बुलिश कंफर्मेशन इस शेयर ने दी है। तो मैं आपको यही राय दूंगा आप जो है आईओसीएल पे बुलिश रहिए, ये शेयर आपको आने वाले टाइम में जो है और परफॉर्मेंस करके देगा। 130 140 के टारगेट जो है गाइज आपको इस शेयर में आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे। तो मैं आपको यही राय दूंगा as a long term investor आप इस शेयर में जो है बुलिश रहिए, 75 का स्टॉप लॉस लेके चलिए और 140 के टारगेट जो है इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे। तो गाइस मैं आपको अभी भी कहूँगा आईओसीएल जैसी कंपनियां काफ़ी स्वीट स्पॉट में है और इन शेयरों में जो है अभी जो है एक और रैली ड्यू है, तो इस शेयर में जो है पोजीशंस बनाने की आप सोचिए और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद गाइस।